Hello students, this is Prachi, welcome to our channel. आज हम स्टार्ट करने वाली हैं exercise 5.2 के क्वेश्चंस 1 to 5। अगर आप लोगों को कोई पर्टिकुलर क्वेश्चन देखना है तो उसके लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके टाइम स्टैम्प देख सकते हैं और आप वहाँ क्लिक करेंगे तो आपका क्वेश्चन डायरेक्ट वहीं से स्टार्ट हो जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं with question number first. Fill in the blanks in the following table. Given that A is the first term, D is the common difference and AN and the nth term of the AP. तो आई सजेस्ट अभी तक अगर आप लोगों ने 5.2 की इंट्रोडक्शन नहीं देखी है तो प्लीज़ उसे ज़रूर देखें, जिसका लिंक आपको आई बटन पर मिल जाएगा। वो उस इंट्रोडक्शन में मैंने आप लोगों को बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया है एन और ए एन का जो डिफरेंस होता है वो क्या होता है। कई बच्चों को प्रॉब्लम आती है एन और ए एन में, पता नहीं चलता कि क्या होता है एन और क्या होता है ए एन। तो उस वीडियो से आपको देखते ही क्लियर हो जाएगा। तो आप लोगों को उस वीडियो में मैंने एक फॉर्मूला डिराइव किया था, that is A N equals to A plus N minus one into D. ये फॉर्मूला हम डिराइव कर चुके हैं, जो फॉर्मूला आपका यूज़ होगा इस वाली वीडियो में। तो चलिए बात करते हैं ए एन क्या होता है, ए एन और डी क्या होता है। ए आप लोगों को पता है फर्स्ट टर्म होती है, डी क्या होता है कॉमन डिफरेंस, एन क्या होता है नंबर ऑफ टर्म। जैसे कि मैं आपको बताती हूँ कि एक ap के अंदर 6 टर्म्स हैं, तो जो 6 हो गया वो हो गया एन, यानी कि number of terms. A N, A N क्या होता है, सिक्स्थ नंबर पे जो डिजिट पड़ी हुई है वो क्या होगी आपका ए एन। जैसे कि मान लीजिए 2 4 6 8 10 12, ये एक ap है जिसमें कितनी डिजिट्स, अ, कितनी टर्म्स हो गई, 1 2 3 4 5 6, A one A two A three A four A five A six. तो यानी कि यहाँ पर एन क्या हुआ, 6 हुआ, और सिक्स नंबर पे पड़ी कौन सी टर्म हुई है, ट्वेल्थ टर्म। तो ए एन क्या हो गया आप लोगों का, 12। तो ये होता है ए एन एंड एन। चलिए स्टार्ट करते हैं with first part. First part के लिए आपको क्या दे रखा है, ए दे रखा है 7, डी दे रखा है 3, एन दे रखा है 8 और ए एन निकालना है। तो यही फॉर्मूला यूज करते हैं, A N equals to A के प्लेस पे हम पुट कर देंगे 7, एन के प्लेस पे पुट कर देंगे 8 और डी के प्लेस पे पुट कर देंगे 3। सॉल्व करते हैं इसको। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि एक ap में कितनी टर्म्स हैं, 8 टर्म्स हैं, और हम क्या फाइंड कर रहे हैं, एट्थ नंबर पर क्या चीज़ पड़ी हुई है, तो वो हो गया आपका ए एन। चलिए शुरू करते हैं।
तो ये क्या आ गया आपका 28, यानी कि जो ए एन है यानी कि एट्थ नंबर पर क्या पड़ा हुआ है, 28 पड़ा हुआ है। चलिए अब करते हैं इसका सेकेंड पार्ट। तो सेकेंड पार्ट में आप देख सकते होगे आपको ए दे रखा है, डी निकालना है, एन दे रखा है और ए एन दिया हुआ है। तो ये सब चीज़ें दे रखी हैं और आपको डी फाइंड आउट करना है। तो फॉर्मूला तो वही लगेगा, that is A N equals to A plus N minus one into D. Values put करते हैं, A N zero minus eighteen, N है टेन और डी आपको फाइंड आउट करना है। ये माइनस का इधर आके क्या हो जाएगा, प्लस का एटीन, तो ये हो गया नाइन इंटू डी, ये मल्टीप्लाई इधर आके हो गया डिवाइड, तो ये आ गया आपका डी। तो डी कितना आ गया, टू। तो हम लिख सकते हैं डी आ गया टू। नेक्स्ट है आपको ए फाइंड आउट करना है, डी एन और ए एन दिया हुआ है, तो ए फाइंड आउट करना है, बाकी टर्म्स दे रखी हैं, बस क्या करेंगे फॉर्मूला वही अप्लाई करना है आपको, A N equals to A plus N minus one into D. A N है आपके पास minus five, A find out करना है, वैल्यूज पुट कर देते हैं एन की और डी की। यहाँ पर एक चीज़ ध्यान से देखिए, डी की जो वैल्यू है वो माइनस थ्री है, इसलिए मैंने इसको ब्रैकेट में डाला है। कई बच्चे यहाँ पर नॉर्मली माइनस थ्री लिख देते हैं तो वो आप लोगों को गलत हो जाएगा। वहाँ पर डी का और इसका रिलेशन मल्टीप्लाई का है, ना कि माइनस का, तो इसके लिए मैंने क्या लगाया यहाँ पर ब्रैकेट लगाया। चलिए सॉल्व करते हैं इसको। ये हो गया सेवनटीन, ये हो गया मल्टीप्लाई माइनस थ्री, माइनस इधर आके plus fifty one minus five is forty six, तो ए आ गया आपका फोर्टी सिक्स। तो हम यहाँ लिख देते हैं ए आ गया फोर्टी सिक्स। चलिए अब करते हैं इसका फोर्थ पार्ट। फोर्थ पार्ट में आपको ए दे रखा है, डी दे रखा है, एन फाइंड आउट करना है और ए एन भी दिया हुआ है। तो ए दे रखा है, डी दे रखा है, एन फाइंड आउट करना है और ए एन दिया, तो फॉर्मूला लगाते हैं same, A N equals to A plus N minus one into D. Values put कर दो, तो ये वैल्यूज़ मैंने पुट कर दी हैं। तो ये हो गया थ्री पॉइंट सिक्स, ये माइनस का इधर आके हो जाएगा प्लस का, N minus one as it is, this is two point five, इसको प्लस करते हैं, ये, ये यहाँ पर मल्टीप्लाई इधर आके क्या हो जाएगा डिवाइड का, पॉइंट हटाया नीचे टेन, ये पॉइंट हटाया ऊपर टेन, टेन से टेन कैंसिल, ट्वेंटी फाइव को इससे कैंसिल करेंगे कितना आएगा नाइन, ये हो गया nine equals to N minus one, ये माइनस है इधर आके क्या हो जाएगा प्लस का, तो एन कितना आ जाएगा आपके पास टेन।
तो यहाँ हम वैल्यू पुट कर सकते हैं, एन कितना आ जाएगा, टेन आ जाएगा। चलिए करते हैं लास्ट पार्ट। लास्ट पार्ट के लिए क्या है, आपको ए एन फाइंड आउट करना है, ए है, डी है और एन है। तो जैसे हमने फर्स्ट पार्ट किया है बिल्कुल वही फॉर्मूला लगेगा। क्या लगेगा फिफ्थ के लिए, A N equals to A plus N minus one into D. इसके लिए क्या करना है, आपको वैल्यूज पुट कर देनी है। ए एन आपको निकालना है, ए है थ्री पॉइंट फाइव और एन है आपके पास वन हंड्रेड फाइव माइनस वन और डी कितना है आपके पास ज़ीरो। तो A N equals to three point five plus ये क्या हो जाएगा वन ज़ीरो फोर मल्टीप्लाई ज़ीरो, तो दिस इज़ ज़ीरो। किसी भी चीज़ को ज़ीरो से मल्टीप्लाई करते तो ज़ीरो आता है, तो ए एन कितना आ गया आपके पास थ्री पॉइंट फाइव। तो आप यहाँ वैल्यू पुट कर सकते हो, ए एन कितना आ गया थ्री पॉइंट फाइव। तो चलिए शुरू करते हैं सेकेंड क्वेश्चन। सेकेंड क्वेश्चन है choose the correct choice in the following and justify. Justify का मतलब क्या है कि हमने जो इन्होंने पूछा है हमने वो निकाल के बताना है। तो फर्स्ट पार्ट देखते हैं इसका। Thirtieth term of the AP ten seven four is, यानी कि थर्टियथ टर्म, थर्टियथ टर्म यानी कि आपको ये क्या दिया हुआ है, यानी कि थर्टियथ नंबर पे क्या चीज़ पड़ी हुई है थर्टियथ नंबर पर, तो यानी कि एन क्या दे रखा है आपको थर्टी। यहाँ से आप देख सकते हो फर्स्ट टर्म दे रखी है टेन और डी, डी क्या होता है सेकेंड टर्म में से माइनस कर देंगे फर्स्ट टर्म, तो क्या हो जाएगा seven minus ten is equal to minus three. यहाँ पे एक चीज़ मैं आप लोगों को जरूर एक्सप्लेन करूँगी, कई बार बच्चे क्या करते हैं बहुत फ्रीक्वेंट हो जाते हैं कॉमन डिफरेंस निकालने में, वो देखकर ही लगता है हाँ भाई थ्री आ रहा है तो कोई बात नहीं थ्री लगा देते हैं, बट यहाँ गलत हो जाओगे आप लोग। क्या होता है डी, हम बड़ी वाली टर्म्स में से उससे पहले वाली टर्म को माइनस करते हैं, यानी कि A two minus A one करते हैं, तो यहाँ सेवन माइनस टेन होगा तो माइनस थ्री आएगा। आप कभी भी सिर्फ देख कर डी नहीं निकालेंगे, आपका आंसर गलत हो जाएगा, क्योंकि कई बार माइनस भी लगता है जैसे यहाँ लगा, राइट। तो चलिए हम निकालते हैं, अब थर्टियथ टर्म निकालनी है, तो यानी कि ए थर्टी निकालना है। ए थर्टी हम कैसे लिख सकते हैं, ए प्लस इसकी जगह पे हम क्या लिखते हैं, जो यहाँ पे होता है एक इसमें से कम कर देते हैं, that is twenty nine into D. तो अगर आपने ऐसे करना तो ऐसे भी कर सकते हैं, और अगर आपने ए एन करके सॉल्व करना है ए एन करके भी सॉल्व कर सकते हैं। ए एन का फॉर्मूला क्या होता है, A plus N minus one into D. N कितना आपके पास थर्टी, तो क्या लिखोगे A plus thirty minus one into D, वो भी क्या हो जाएगा A plus twenty nine D, बात वही है, ठीक है। चलिए इसकी वैल्यूज पुट कर देते हैं। ए है आपके पास ten plus twenty nine into D कितना है आपके पास माइनस थ्री। सॉल्व करते हैं इसको, इसमें से इसको क्या किया, हम माइनस करेंगे तो ये हो जाएगा माइनस सेवेंटी सेवन। चलिए करते हैं इसका सेकेंड पार्ट। सेकेंड पार्ट क्या है, इलेवेंथ टर्म, यानी कि इलेवेंथ नंबर पर कौन सी डिजिट पड़ी हुई है, यानी कि एन क्या दे रखा है आपको, इलेवन दे रखा है, ए आपको दे रखा है माइनस टू, और डी निकालने के लिए क्या करेंगे, second term minus first term, second term है आपके पास minus one by two minus, और फर्स्ट टर्म है आपके पास, सॉरी फर्स्ट टर्म है माइनस थ्री, तो फर्स्ट टर्म है आपके पास माइनस थ्री, सॉल्व करते हैं इसको, माइनस माइनस प्लस एलसीएम, तो डी कितना आ गया आपके पास फाइव बाई टू। तो जैसे ही डी आपके पास फाइव बाई टू आया है तो आप क्या करेंगे इसके लिए, हम, हमें निकालनी है क्या, इलेवेंथ टर्म, यानी कि ए इलेवन निकालना है, राइट। तो ए इलेवन का फॉर्मूला क्या बनेगा, ए प्लस जो ये लिखा होता है उसमें से एक कम, टेन इंटू डी। तो ए क्या है आपके पास minus three, ten into D कितना आया आपके पास, अभी अभी सॉल्व किया हमने, that is five by two. इसको इसे कैंसिल, फाइव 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 सा twenty five, A eleven, twenty five minus three is twenty two. तो ए इलेवन, इलेवेंथ नंबर पे क्या पड़ा हुआ है, ट्वेंटी टू पड़ा हुआ है। तो ये आ गया आपका आंसर। चलिए करते हैं थर्ड क्वेश्चन। थर्ड क्वेश्चन है आपके पास, in the following APs find the missing terms in the boxes. आपको जो दे रखा है इसमें से जो मिसिंग टर्म है आपको वो फाइंड आउट करनी है। यानी कि आपको फर्स्ट अगर हम देखें, फर्स्ट पार्ट अगर हम देखें तो आपको फर्स्ट टर्म दे रखी है दैट इज टू। सेकेंड टर्म आपको निकालनी है, यानी कि ए टू निकालना है आपको, और ये थर्ड है तो थर्ड टर्म आपको क्या दे रखी है, ट्वेंटी सिक्स दे रखी है। तो इन क्वेश्चंस में आपको थोड़ा सा सोचकर काम करना पड़ेगा कि क्या कर सकते हैं हम, कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं। सबसे पहले एक चीज़ देखिए, सेकेंड टर्म को हम कैसे लिखेंगे, क्या निकालना है हमें, कैसे निकाल सकते हैं। ए प्लस, यहाँ पर कौन सा टर्म लिखते हैं, जो टू में से क्या कर देंगे, कम कर देंगे, यानी कि वन इंटू डी, यानी कि ए प्लस डी लिख सकते हैं हम इसको। यानी कि अगर मेरे पास ए आ जाए और डी आ जाए तो मैं ए टू फाइंड आउट कर सकती हूँ। तो ए मेरे पास है, डी नहीं है, तो डी की, डी को निकालने के लिए हमें क्या दे रखी है, थर्ड टर्म दे रखी है। थर्ड टर्म को क्या लिख सकती हूँ मैं, ए प्लस टू डी लिख सकती हूँ इसको। थ्री है, इसमें से एक कम करके लिख सकते हैं, तो ए थ्री को लिख सकते हैं A plus two D is equal to twenty six. A, A की वैल्यू क्या है आपके पास, टू, पुट कर दो, प्लस का टू इधर आके माइनस का टू, मल्टीप्लाई इधर आके डिवाइड, तो डी कितना आ गया आपके पास? ट्वेल्व। ए है, डी आ गया, वैल्यू करके पुट हम सेकंड टर्म निकाल सकते हैं, बिल्कुल निकाल सकते हैं। ए है आपके पास टू, डी हमने फाइंड आउट कर लिया ट्वेल्व, तो सेकंड टर्म कितनी आ गई? फोर्टीन। तो यहाँ हम लिख सकते हैं फोर्टीन, राइट। चलिए अब करते हैं सेकंड पार्ट। सेकंड पार्ट में ध्यान से देखिए, आपको फर्स्ट टर्म नहीं दे रखी, सेकंड दे रखी है, थर्ड नहीं दे रखी और फोर्थ दे रखी है। चलिए सॉल्व करते हैं इसको। तो आपके पास फर्स्ट टर्म नहीं है, सेकंड है, थर्ड टर्म नहीं है, फोर्थ टर्म है, राइट। तो मुझे फर्स्ट निकालनी है और थर्ड निकालनी है, तो किसकी हेल्प से निकालूंगी? एक इसकी हेल्प से निकालूंगी और एक इसकी हेल्प से निकालूंगी। इस टाइप के क्वेश्चंस बहुत इंटरेस्टिंग होते हैं और बहुत ईजी होते हैं। क्या कर सकते हैं, ए टू, ए टू को मैं क्या लिख सकती हूँ? ए प्लस डी लिख सकती हूँ इसको, इज इक्वल टू किसकी वैल्यू है ये, क्या वैल्यू है इसकी? थर्टीन है। ए फोर को क्या लिख सकती हूँ मैं? ए प्लस थ्री डी लिख सकती हूँ इसको। कैसे लिखते हैं इसको? पहले फर्स्ट टर्म लिखते हैं और जो भी लिखा होता है उसमें से ए क्या कर देते हैं, कम कर देते हैं। जैसे कि यहाँ टू था तो यहाँ वन हो गया, यहाँ पर फोर था तो यहाँ three into D is equal to क्या वैल्यू दे रखी है इसकी, थ्री दे रखी है। अब ध्यान से देखिए, मुझे फर्स्ट टर्म निकालनी है, यानी कि ए की वैल्यू निकालनी है, और थर्ड टर्म के लिए थर्ड टर्म को क्या लिख सकते हैं, ए प्लस टू डी लिख सकते हैं, ठीक है। तो अगर ए आ जाए, डी आ जाए तो मैं थर्ड टर्म निकाल सकती हूँ, यानी कि इन दोनों को सॉल्व करके मुझे ए और डी की वैल्यू निकालनी है। अगर आप लोगों को याद हो तो थर्ड चैप्टर में हमने किया था एलिमिनेशन मेथड, तो वो एलिमिनेशन मेथड इस टाइप के क्वेश्चंस में यूज़ होता है। क्या होता है, सिंपल सा मेथड है, क्या करना है, सिर्फ आपको माइनस करना है। क्या करना है, माइनस करना है। तो जो साइन यहाँ पर दे रखे हैं, प्लस है तो माइनस कर दो, प्लस है तो माइनस, प्लस है तो माइनस। बस इस मेथड को हम क्या बोल देते हैं, एलिमिनेशन मेथड बोल देते हैं। क्यों बोलते हैं, अभी देखिए क्यों बोलेंगे हम इसको elimination. A minus A cancel हो गया, ठीक है, तो एलिमिनेट हो गया, एलिमिनेट हो गया तो इसलिए हम इसको क्या बोल देते हैं, एलिमिनेशन मेथड बोल देते हैं, सिंपल। तो d माइनस थ्री डी क्या हो गया, minus two D, thirteen minus three is ten, ठीक है। अब यहाँ माइनस टू का रिलेशन क्या है इसके साथ, मल्टीप्लाई का, तो यहाँ के क्या हो जाएगा, माइनस टू डिवाइड में आ जाएगा। ध्यान से यहाँ पे बच्चों को ना बहुत बेसिक प्रॉब्लम आती है, उनको लगता है कि यहाँ माइनस का टू है तो इधर आके प्लस का टू होना चाहिए, नहीं, यहाँ माइनस टू का रिलेशन डी के साथ मल्टीप्लाई का है, तो यहाँ पे माइनस टू मल्टीप्लाई, यहाँ आके माइनस टू क्या हो जाएगा, डिवाइड का। इसको इसे कैंसिल किया तो डी की वैल्यू क्या आ गई, माइनस फाइव, डी की वैल्यू आ गई माइनस फाइव। अब ये है आपके पास फर्स्ट इक्वेशन, ये है आपके पास सेकेंड इक्वेशन। डी की वैल्यू पुट कर दो फर्स्ट में, क्यों, सो दैट मेरे पास ए की वैल्यू आ जाए। Put the, put the value of D in equation one. First equation क्या थी, ए प्लस डी क्या है आपके पास thirteen, A as it is, D की वैल्यू क्या है, ये माइनस फाइव।
माइनस इधर आके प्लस, तो ए कितना आ गया आपके पास? 18। ए आ गया 18। अब क्या चाहिए? ए थ्री चाहिए, तो ए थ्री क्या लिखेंगे? ए प्लस टू डी लिखेंगे। ए की वैल्यू 18 प्लस टू इंटू डी की वैल्यू क्या आई है? Minus five. 18 minus ten, A three कितना आ गया आपके पास? 8। तो यहाँ पर क्या लिख देंगे? ये आ गया 18, ए थ्री आ गया 8। तो यहाँ भी लिख सकते हैं आपके पास फर्स्ट आ गया था 18, ये आ गया था 8। चलिए अब करते हैं थर्ड पार्ट। थर्ड पार्ट में देखो फर्स्ट टर्म दे रखी है, सेकंड निकालनी है, थर्ड निकालनी है और फोर्थ दे रखी है। चलिए शुरू करते हैं इसको। तो आपको ए दे रखा है 5, A two A three find out करना है और ए फोर दे रखा है नाइन इंटू वन बाई टू। तो आप ए फोर को इस तरह भी लिख सकते हो, टू नाइन से एटीन, एटीन प्लस वन नाइनटीन बाई टू, ठीक है। और ए फोर को हम कैसे लिख सकते हैं? अभी तक हमने तीन क्वेश्चन कर लिए हैं, कैसे कर सकते हैं इसको हम? ए प्लस थ्री डी लिख सकते हैं। ए फोर को कैसे लिखते हैं? ए और फोर में से एक कम कर देते हैं, three into D is equal to nineteen by two. ये आ गया आपके पास। अब ए की वैल्यू क्या दे रखी है आपको? 5 दे रखी है, तो 5 यहाँ पे पुट कर दें, प्लस का इधर आके क्या हो जाएगा? माइनस। सॉल्व करते हैं इसे, मल्टीप्लाई इधर आके डिवाइड, तो डी कितना आ गया आपके पास? थ्री बाई टू। हमने ऐसा क्यों निकाला है? क्यों? क्योंकि मुझे क्या चाहिए? सेकेंड टर्म और थर्ड टर्म चाहिए। सेकेंड टर्म को मैं क्या लिख सकती हूँ? ए प्लस डी लिख सकती हूँ, और थर्ड टर्म को क्या लिख सकती हूँ? ए प्लस टू डी लिख सकती हूँ, राइट। तो इसमें वैल्यूज पुट करने वाले हैं हम फटाफट से। ए की वैल्यू क्या है आपके पास? 5। डी की वैल्यू क्या आई है आपके पास? Three by two. L C M, तो सेकेंड टर्म क्या आ गया आपके पास? थर्टीन बाई टू, जिसको आप क्या लिख सकते हो? इसको जब हम इसको और तरीके से लिखें तो टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, क्या बचा वन, इसको हम इस तरह से लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं। ए थ्-, ए थ्री निकालें तो ए थ्री के लिए ए दे रखा है five plus two into D की क्या वैल्यू आई थी? थ्री बाई टू, टू से two cancel, five plus three, तो ए थ्री कितना आ गया? 8। तो यहाँ लिख सकते हैं सिक्स वन बाई टू ये टर्म, और थर्ड टर्म कितनी आ गई? 8। तो ये है आपके पास six one by two and third term is eight. चलिए करते हैं फोर्थ। फोर्थ के लिए अब ध्यान से देखो, फर्स्ट टर्म दे रखी है, सेकंड निकालनी है, थर्ड फोर्थ फिफ्थ निकालनी है और सिक्स्थ टर्म दे रखी है। और वेरी इंटरेस्टिंगली सिक्स्थ टर्म पर नंबर भी कौन सा पड़ा हुआ है? 6 ही पड़ा हुआ है। चलिए सॉल्व करते हैं इसको।
तो फोर्थ के लिए हमें फर्स्ट टर्म दे रखी है, सेकंड, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ निकालनी है और सिक्स टर्म दे रखी है। तो सेकंड कैसे निकालते हैं? ए प्लस डी करके, राइट। थर्ड कैसे निकालते हैं? ए प्लस टू डी, ये ए प्लस थ्री डी करके, ये ए प्लस फोर डी करके। यानी कि अगर मेरे पास डी की वैल्यू आ जाए, बिकॉज ए की तो वैल्यू मेरे पास है ही, डी की वैल्यू आ जाए तो मैं ये सारी टर्म्स निकाल सकती हूँ। तो डी की वैल्यू कैसे निकालूंगी? With the help of sixth term. तो सिक्स टर्म को मैं क्या लिख सकती हूँ? ए प्लस फाइव डी लिख सकती हूँ, क्योंकि जो यहाँ पे होता है उसे हम एक कम करके इंटू डी लिखते हैं, इज इक्वल टू सिक्स। तो ए की वैल्यू क्या आई है मेरे पास? माइनस फोर, माइनस इधर आके प्लस, तो कॉमन डिफरेंस कितना आ गया आपके पास? टू आ गया। तो जैसे ही टू आ गया, अब हम क्या करेंगे? A two, A three, A four, A five की वैल्यू निकाल देते हैं जल्दी से। ए टू को क्या लिखते हैं? ए प्लस डी लिखते हैं। ए क्या है आपके पास? माइनस फोर, और डी कितना आया है? टू। तो ए टू कितना हो गया? माइनस टू। चलिए ए थ्री निकालते हैं। ए थ्री के लिए A plus two D, A है आपके पास minus four, two into D क्या आया है? टू, माइनस फोर, सॉरी यहाँ पे प्लस है, plus four, minus four plus four is zero, तो ए थ्री कितना आ गया? ज़ीरो। फिर क्या निकालना है आपको? ए फोर। ए फोर के लिए क्या लिखेंगे? A plus three D, A कितना है? Minus four plus three, D कितना आया था? Two, six minus four is two, A four कितना आ गया? Two. A five, A five क्या होता है? ए प्लस फोर डी होता है, तो ए है आपके पास माइनस फोर और डी कितना है? टू, तो ए फाइव कितना आ गया आपके पास? फोर, राइट। तो वैल्यूज पुट कर देते हैं इसके लिए। तो सेकेंड टर्म है आई है आपके पास माइनस टू, थर्ड टर्म आई है ज़ीरो, फोर्थ टर्म आई है टू, फिफ्थ टर्म आई है फोर। निकाल लिए हमने सारी टर्म्स। यहाँ पे भी पुट कर देते हैं। क्या आया था? Minus two, zero, two, four, ठीक है। चलिए करते हैं अब इसका लास्ट पार्ट, जिसमें आपको फर्स्ट टर्म नहीं दे रखी है, क्या दे रखी है? सेकेंड टर्म। फर्स्ट निकालनी है, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ निकालनी है और सिक्स टर्म दे रखी है। चलिए सॉल्व करते हैं इसको। तो ये है फिफ्थ पार्ट। फिफ्थ पार्ट के लिए मेरे पास फर्स्ट टर्म नहीं है, सेकंड टर्म है, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ नहीं है और सिक्स टर्म है। तो मुझे क्या निकालनी है? फर्स्ट टर्म निकालनी है, थर्ड, फोर्थ एंड फिफ्थ निकालनी है। इसको कैसे निकालते हैं? थर्ड टर्म को क्या लिख सकते हैं हम? ए थ्री निकालना है, इसको क्या लिख सकते हैं? ए प्लस टू डी लिख सकते हैं। ए फोर को क्या लिख सकते हैं? ए प्लस थ्री डी लिख सकते हैं। ए फाइव को क्या लिख सकते हैं? ए प्लस फोर डी लिख सकते हैं, राइट। तो मेरे पास अगर ए की वैल्यू आ जाए और डी की वैल्यू आ जाए तो क्या मैं इन सभी टर्म्स को निकाल सकती हूँ? यस, निकाल सकती हूँ। तो ए और डी की वैल्यू कैसे निकालेंगे? By using these two terms. A two, A two को मैं क्या लिख सकती हूँ? ए प्लस डी।
समझ रहे हैं ना आप हमेशा क्या करते हैं, हम जो भी यहाँ पे होती है उसमें से एक कम करके इंटू डी करते हैं। Is equal to A two क्या दे रखा है आपको, थर्टी एट दे रखा है। फिर ए सिक्स, ए सिक्स है तो ए प्लस इसमें से एक कम फाइव डी हो जाता है, वो क्या दे रखा है आपके पास, माइनस ट्वेंटी टू। जब इस तरह की चीज़ आती है, अभी भी हमने थर्ड क्वेश्चन में हमने किया था, थर्ड नहीं इसका सेकेंड पार्ट, सेकेंड पार्ट जो था जब हमने तब किया था इसका, आ, हमने क्या किया था, ए टू और ए फोर दिया हुआ था, तब हमने क्या यूज़ किया था, एलिमिनेशन मेथड। कुछ नहीं होता एलिमिनेशन मेथड क्या होता है, सिर्फ और सिर्फ हम साइन चेंज करते हैं, यहाँ माइनस है तो प्लस, प्लस है तो माइनस, प्लस है तो माइनस। क्यों करते हैं एलिमिनेशन? सो दैट एक टर्म एलिमिनेट हो जाए, जैसे कि ए माइनस ए कैंसिल हो गया, एलिमिनेट हो गया, क्या बचा आपके पास, D minus five D is minus four D, इसको क्या हो जाएगा प्लस प्लस, ये हो गया सिक्सटी डी, सिक्सटी, यहाँ पे minus, minus four D multiply में, यहाँ के माइनस फोर डी क्या हो जाएगा डिवाइड में, ये आ जाएगा डी कितना आ गया minus fifteen, right, minus fifteen आ गया। अब ये है आपके पास फर्स्ट टर्म, ये है आपके पास सेकंड, ये फर्स्ट इक्वेशन है, ये सेकंड इक्वेशन है। Now put the value of D in equation one, क्यों? क्योंकि मुझे ए की भी वैल्यू फाइंड आउट करनी है। फर्स्ट इक्वेशन है क्या आपके पास, A plus D is equal to thirty eight, तो ए निकालना है, डी की वैल्यू क्या आई है, माइनस फिफ्टीन आई है, माइनस इधर आके क्या हो जाएगा प्लस, तो ए कितना आ गया मेरे पास फिफ्टी थ्री, तो ये आ गया मेरे पास फिफ्टी थ्री, ए आ गया, डी आ गया। Now I can find A three, A three को क्या लिख सकते हैं, A plus two D, A की वैल्यू पुट करो, डी की वैल्यू पुट करो, तो ए थ्री कितना आ गया मेरे पास ट्वेंटी थ्री। सिमिलरली क्या निकालूंगी मैं, A four and A five. A four को क्या लिख सकते हैं, A plus three D, A is fifty three, D कितना आया था माइनस फिफ्टीन, सॉल्व करते हैं इसको, ए फोर आ गया eight. Similarly A five, A plus four D, A था fifty three, four into D था माइनस फिफ्टीन, तो ए फाइव कितना आ गया माइनस सेवन। वैल्यूज पुट कर देते हैं। थर्ड टर्म आई है आपके पास ट्वेंटी थ्री, फिर आया है फोर्थ टर्म आई है एट, फिफ्थ टर्म आई है माइनस सेवन। बस हो गया आपके पास क्वेश्चन। यहाँ भी वैल्यूज पुट कर देते हैं। फर्स्ट टर्म आई थी आपके पास फिफ्टी थ्री, थर्ड टर्म आई थी आपके पास ट्वेंटी थ्री, ये आई थी माइनस, ये आई थी एट, राइट, ए फोर आई थी एट और लास्ट टर्म आई थी आपके पास माइनस सेवन। कर दिए हमने सारे क्वेश्चंस। चलिए अब करते हैं question number fourth. Question number fourth है which term of AP is three eight thirteen, ये ap दे रखा है, कौन सी टर्म ap की इज सेवेंटी एट, सेवेंटी एट होगी, यानी कि आपको बताना है कौन सी पोजीशन पर सेवेंटी एट पड़ा होगा, यानी कि जैसे कि ये ए वन है, ये ए टू है, ये ए थ्री है, ये ए फोर है, तो कौन सी पोजीशन पे जाकर सेवेंटी एट पड़ा हुआ है। तो मैं इसको मान लूँ ए एन है, यानी कि मुझे क्या फाइंड आउट करना है, इसकी एन की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। तो ए क्या दे रखा है आपको, थ्री दे रखा है। डी डी कैसे फाइंड आउट करते हैं? Second term minus first term. तो सेकेंड टर्म क्या है आपके पास? एट माइनस थ्री, तो ये क्या हो गया? फाइव। तो ये आ गया डी, ये आ गया ए, और ए एन आपको क्या दे रखा है? सेवेंटी एट। तो वैल्यू क्या करते हैं? फॉर्मूला लगाते हैं। फॉर्मूला क्या होता है आपके पास? A N equals to A plus N minus one into D. तो ए की क्या वैल्यू है आपके पास? थ्री, एन फाइंड आउट करना है, डी क्या है आपके पास? फाइव, ए एन की वैल्यू क्या है? सेवेंटी एट, प्लस का थ्री है, यहाँ आके क्या हो जाएगा? माइनस का थ्री, माइनस किया सेवेंटी फाइव, फाइव यहाँ मल्टीप्लाई का, यहाँ के क्या हो जाएगा? डिवाइड का, ये हो गया फिफ्टीन, यहाँ माइनस का वन है, यहाँ के प्लस का वन, ये हो जाएगा एन कितना आ जाएगा? सिक्सटीन आ जाएगा। तो एन सिक्सटीन यानी कि ए सिक्सटीन नंबर पे जाके क्या पड़ा हुआ है आपका? सेवेंटी एट पड़ा हुआ है। गॉट इट? चलिए करते हैं फिफ्थ क्वेश्चन। क्वेश्चन फिफ्थ है आपके पास, find the number of terms in each of the following. आपको नंबर ऑफ टर्म्स निकालने हैं। नंबर ऑफ टर्म्स का मतलब है कि इसकी कितनी टर्म्स हैं, यानी कि ये कौन सी पोजीशन पे पड़ा हुआ है, जिस पोजीशन पे ये पड़ा होगा उतनी ही नंबर ऑफ टर्म्स होंगी। जैसे कि ये ए वन है, ये ए टू है, ये ए थ्री है, ये पता नहीं कौन सी पे पड़ा हुआ, तो इसको हम मान लेते हैं ए एन पे पड़ा हुआ है ये, राइट। तो यानी कि ए आपको दे रखा है सेवन, डी, डी क्या होता है? A two minus A one, that is A two पे क्या है? थर्टीन माइनस सेवन, ये हो गया आपके पास सिक्स, तो डी आ गया सिक्स, ए है आपके पास सेवन, ए एन कितना है आपके पास? टू हंड्रेड फाइव, और हमें बतानी नंबर ऑफ टर्म्स, यानी कि कौन से नंबर पे पड़ा हुआ है ये, यानी कि मुझे क्या बताना है? एन बताना है। तो फॉर्मूला पुट करते हैं इसके लिए। क्या होता है formula? A N equals to A plus N minus one into D. Values put कर दो, ए एन है टू जीरो फाइव, ए है सेवन, एन फाइंड आउट करना है, डी है आपके पास सिक्स, प्लस का इधर आके माइनस का, ये मल्टीप्लाई इधर आके डिवाइड, ये माइनस इधर आके प्लस, तो एन कितना आ गया? थर्टी फोर, यानी कि ये ए थर्टी फोर पे क्या पड़ा हुआ है? टू जीरो फाइव, यानी कि नंबर ऑफ टर्म्स कितनी है इस ap की? थर्टी फोर है। सिमिलरली इसके लिए हम करते हैं, इसके लिए सबसे पहले हम सॉल्व कर लेते हैं इसको थोड़ा और सिंपल। इसको क्या लिख सकती हूँ? Five, fifteen multiply two thirty, thirty plus one, thirty one by two. यहाँ पर भी हम अब देख सकते हैं ये क्या है, फर्स्ट नंबर पे है, ये सेकंड पे है, ये थर्ड पे है, इसका मेरे को नंबर नहीं पता तो मैं मान लेती हूँ पता नहीं कौन से एन नंबर पे पड़ा हुआ है। तो यानी कि ए है आपके पास एटीन, डी, डी क्या होता है? A two minus A one, common difference thirty one minus by two minus eighteen, solve करते हैं इसको।
D आ गया आपके पास minus five by two. A N आपको क्या दे रखा है, माइनस फोर्टी सेवन, और क्या निकालना है आपको, एन निकालना है, राइट। तो फॉर्मूला कौन सा लगेगा, वही A N equals to A plus N minus one into D. A N की वैल्यू पुट कर दो माइनस फोर्टी सेवन, ए की वैल्यू पुट कर दो that is eighteen, N find out करना है, डी की वैल्यू क्या आई है माइनस फाइव बाई टू। चलिए यह प्लस का इधर आके क्या हो जाएगा माइनस का, माइनस माइनस प्लस और साइन किसका माइनस का। ये मल्टीप्लाई है, इधर आके क्या हो जाएगा डिवाइड, जब डिवाइड होगा तो टू पर चला जाएगा, माइनस फाइव नीचे आ जाएगा, माइनस से माइनस कैंसिल, फाइव को इससे कैंसिल किया, फाइव वन सा फाइव, टू फाइव फाइव सा ट्वेंटी फाइव, तो फिफ्टीन मल्टीप्लाई टू कितना हो गया ये थर्टी। यहाँ क्या चलता आ रहा था एन माइनस वन, ये एन माइनस वन है, इधर आके क्या हो जाएगा प्लस का वन, यानी कि थर्टी प्लस वन, एन कितना आ गया आपके पास थर्टी वन, यानी कि ये जो पड़ा हुआ है किस पे पड़ा हुआ है, ए थर्टी वन पे पड़ा हुआ है। सो, ये होती हैं आपके पास ए एन और एन। अभी भी अगर आप लोगों को कोई कन्फ्यूजन है तो आई सजेस्ट कि एक बार जरूर इंट्रोडक्शन की वीडियो देखें, उसमें आपको मैंने डिस्क्रिप्शन में बताया हुआ है कि एन और ए एन में क्या डिफरेंस होता है। So that's all for this video. Next video में हम कवर करेंगे इसके आगे के क्वेश्चंस। Thank you.